हे गाइस, देखो Market में क्रैश देखने को मिला, मतलब Market किस वजह से गिरा हुआ है ये तो आप लोगों को पता ही है, लेकिन इस Market में बहुत सारे स्टॉक्स गिरे पड़े हैं। वहाँ पर करना क्या चाहिए हम लोगों को, जैसे कि सुबह से आज Market थोड़ा बहुत वोलेटाइल था, कंफ्यूजन टाइप का, कभी ऊपर नीचे ऊपर नीचे, मतलब किस बेसिस पे ऊपर किस बेसिस पे नीचे, ये थोड़ा बोलना मुश्किल था। अब देखो ये सबको पता है कि हाँ भाई वार हो रहा है तो Market गिरेगा ही, ठीक है, और थोड़ा बहुत आपको अनएक्सपेक्टेशन क्या होगा क्या नहीं होगा सही तरीके से ये बोलना मुश्किल है करके सबको पता है। लेकिन एक चीज़, एक ऐसी भी चीज़ होती है कि गिरते बाजार में आप अच्छे स्टॉक को खरीद भी सकते हैं, इसके बारे में आप सोचना स्टार्ट करो। आप इसको भूल जाओ कि Market में मतलब जो है Market गिर रहा है क्या हो रहा करके, आप ये याद करना स्टार्ट करो कि भाई इस गिरते बाजार में हम खरीदे तो खरीदे कौन सा शेयर। Market क्रैश है, ये पहला लाइन क्लियर है, सबको पता है, लेकिन कौन सा शेयर नीचे से उठाना स्टार्ट करे भाई ये कौन बताएगा? अब सोच लो ये कौन बताएगा। जब तक आप पूरी चीज़ों को स्टडी नहीं करोगे, देखो कभी भी हाफ नॉलेज ना बहुत डेंजर होता है सर। आपको आग लगाने आता है, आग बुझाने नहीं आता। ट्रेन स्टार्ट करने आता है लेकिन ट्रेन स्टॉप करने नहीं आता। हवाई जहाज उड़ाना तो आता है लेकिन सर लैंड करना नहीं आता। तो आधी नॉलेज बहुत खतरनाक होती है, बहुत क्या मतलब आपके साथ साथ बहुत सारे लोगों को भी तकलीफ़ें होंगे, ऐसा होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इतना तो आप लोगों को बहुत सही तरीके से पता है कि Market क्रैश हो रहा है, बहुत सारे स्टॉक गिर रहे हैं, लेकिन उसके आगे अगर आप देखोगे 2008 में जब Market क्रैश हुआ था तो उसके बाद हजारों लाखों परसेंट का रिटर्न निकाल निकाल के दिए हैं बहुत सारे स्टॉक। उसके बाद 2020 में कोविड में, मार्च में जब कोविड आया था तो वहाँ पर भी Market गिरा था, तो वहाँ पर भी देखो बहुत सारे स्टॉक्स ने 4 5 10 गुना पैसा कर दिया है। रशिया में एक बार और, रशिया यूक्रेन में भी वार हुआ था, उसके बाद फिर देखो Market में बहुत सारे बॉटम वाले स्टॉक थे वो भी भाग चुके हैं। तो वार कभी भी या कोई भी प्रॉब्लम होता है जिसके कारण Market गिरता है तो सर आधी चीज़ें तो हमें पता रहता है कि Market क्रैश हुआ, लेकिन नीचे वाला आप ध्यान दोगे तो ही अच्छा रहेगा, ऐसा है। और जब Market भाग जाता है तो कुछ लोगों का, लड़कियों का जैसा नौटंकी होता है ना, मतलब क्या बोलते हैं, तुमने तो नीचे खरीदा होगा इस वजह से प्रॉफिट हो गया। तो भाई साहब आपको सेबी ने बैन कर रखा है, गवर्नमेंट ने बंद कर रखा है, किसने बैन कर रखा है? किसी ने बैन कर रखा है या किसने रोक रखा है आपको खरीदने से? नहीं। फिर नाटक नौटंकी देखो, तुमने तो नीचे खरीदा होगा तो हाँ भाई नीचे ही खरीदेंगे, अजीब बात कर रहे हो करके। बहुत सारे लोगों से मैंने देखा है 2020 में भी जब बताया गया तो लोगों का माना उस टाइम तो भाई बाजार बहुत गिरा हुआ था। याद रखिएगा कि गिरे हुए बाजार में खरीदना ही सबसे टेंशन वाली बात होती है। भागते बाजार में तो मतलब कोई भी लालच में खरीद लेगा ऐसा करके, क्योंकि गिरे हुए बाजार में हिम्मत चाहिए होती है खरीदने के लिए और अच्छी रिसर्च चाहिए होती है, आप हवे हवे में नहीं खरीद सकते। और अभी भी गिरावट वाला माहौल ही है, तो ये मत देखो बाजार क्यों गिरा, ये सारी चीज़ें तो सही है, वार हो रहा है, ये इसी की वजह से Market में थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि इंडिया के बहुत सारे कंपनियों का एक्सपोजर है इसराइल में। और सबसे बड़ी चीज़ होता क्या है कि कहीं पर भी कॉन्फ्लिक्ट होता है ना सर, तो उसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इम्पैक्ट जो है ग्लोबल लेवल में प्रॉब्लम देखने को मिलता है। क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ जाएंगे सडन, अब इसके वजह से सर सबको नुकसान होगा, क्योंकि सब सारे पूरा वर्ल्ड जो है डॉलर को रिजर्व करके रखता है क्रूड ऑयल ख़रीदने के लिए। केवल क्रूड ऑयल नहीं, बहुत सारे ऐसे कमोडिटी वगैरह होते हैं जो ख़रीदने के लिए। अब मान लीजिए वो सारी चीज़ों का प्राइस बढ़ जाता है। क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि डिमांड और सप्लाई के बीच में ना दरार आ जाता है। डिमांड है यहाँ पर हंड्रेड क्वांटिटी खरीदने के लिए आदमी बोल रहा है कि दो मैं बाय करने के लिए तैयार हूँ, और इसके पास भी हंड्रेड क्वांटिटी है, लेकिन ये बेच नहीं रहा भाई, या फिर बेच नहीं सकता, ये प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो ये क्या होता है, सप्लाई और डिमांड जब एक दूसरे से डिस्टर्ब होते हैं ना, तो सभी चीज़ें महंगी हो जाती है और स्टॉक मार्केट गिरना स्टार्ट कर देता है। तो सर गिरते बाज़ार में सबसे पहले जो मुझे लगता है एपीएल अपोलो ट्यूब पे नज़र रखना चाहिए। अगर कुछ होता है और Market गिरता है और तो अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा, तो सबसे अच्छी चीज़ जो मुझे लगती है वो अपोलो ट्यूब। अगर गिरावट होता है तो मैं आपको बोलूँगा कि इसको इग्नोर मत कीजिए, वैसे भी एक महीने से गिरता हुआ नज़र आ रहा है, जितना गिरेगा उतना अच्छा रहेगा। और मैं आपको इतना बोलूँगा सर, खरीदने से पहले कंपनी के बारे में जानकारी जितना हो सके उतना लेके रखिए। ऐसा है, टेन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है कंपनी के पास। कंपनी के पास जो है fifty five percent market share आपको देखने को मिल जाएगा सर, जिस सेक्टर में काम करती है। और कंपनी बहुत सारे फील्ड को कवर करती है। कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जितने भी स्टील के प्रोडक्ट देखने को मिलेगा यही कंपनी बनाती है सर, यही कंपनी बनाती है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टील होते हैं, बहुत सारे इन्होंने जो पेटेंट कर रखा है, सही है, बहुत सारे इन्होंने जो है पेटेंट फाइल भी कर रखा है, वो सारी चीज़ें जो है कंपनी के पास देखने को मिल जाएगा। और कुछ कंपनियों को नहीं तो इन्होंने अक्वायर भी कर रखा है। इनके पास डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी बहुत बड़ा है सर, आठ सौ से ज़्यादा तो इनके पास डिस्ट्रीब्यूटर है, फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा तो सर इनके पास रिटेलर्स है। मतलब इंडिया में कहीं पर भी जाओ इसके बारे में तो आप लोग सुने सुनोगे ही सुनोगे। इनका इतना बड़ा कंपनी होने के बावजूद भी ये एक्सपेंशन प्लान ला रहे हैं फ्यूचर में और ज़्यादा बढ़ाने के लिए, न्यू प्रोडक्ट भी ये लॉन्च करने वाले हैं। इतनी सारी चीज़ें हैं, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये अगर चीज़ गिरती है तो मैं आपको बोलूँगा कि ये नज़र रखने वाली चीज़ है, भागने वाली चीज़ नहीं है। साथ में अपोलो पाइप भी। अब होता क्या है कि ये पाइप बनाती है कंपनी और वो भी पाइप बनाती है, बहुत वो ट्यूब वगैरह बनाती है, स्टील के बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है। ये प्लास्टिक, प्लास्टिक प्रोडक्ट है, वो स्टील प्रोडक्ट है। अब ये क्या होता है, ये बिल्डिंग में इस्तेमाल, A P L Apollo tube की बात कर रहा हूँ, A P L Apollo tube है ये, और ये है अपोलो पाइप। ये बिल्डिंग में इस्तेमाल करने वाले, कंस्ट्रक्शन बड़े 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 डेवलपमेंट में इस्तेमाल किए जाते हैं। ये प्लास्टिक के पाइप वगैरह बनाते हैं तो इसका भी इस्तेमाल होता है। तो A P L Apollo tube जहाँ पर भी बिल्डिंग वगैरह जो बनाता है तो ये बोलता है कि भाई मेरा भी पाइप का यही है, आप जब मेरे से स्टील के प्रोडक्ट ले रहे हो तो आप चाहो तो मेरे से प्लास्टिक वाले प्रोडक्ट भी ले सकते हो। कंपनी अलग है लेकिन सर ये ग्रुप एक ही है, तो ये लोग इस तरीके से काम करते हैं, इस तरीके से ये लोग काम करते हैं। इस वजह से अपोलो पाइप भी अगर गिरता है तो समझ लो इससे बड़ी चीज़ हो ही नहीं सकती, इससे बड़ी चीज़ फिर हो ही नहीं सकती गिरावट में।
Talbros, इसको तो मैंने चार सौ रुपये में भी बता रखा था, चार सौ रुपये में ही बता रखा था जब पिछली बार स्टॉक गिरा हुआ था तब। और इस बार स्टॉक देखोगे तो हज़ार रुपये के बाजू में और आज के रेट में भी आपको गिरावट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आज के रेट में भी पिछले पाँच दिनों से भी गिरावट देखने को मिल रहा है और आज जब Market गिरा तो बहुत बुरी तरीके से गिरता हुआ नजर आया। लेकिन सोचो चार सौ रुपये में बताया गया वो बात अलग है, लेकिन हज़ार रुपये में बताया जा रहा फिर सुनो ये बात अलग है। आज Market जो है इसराइल के वार की वजह से गिरा है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चीज़ अगर गिरती है तो समझो ये उठाने वाली चीज़ है, उठाने वाली चीज़ है सर। अब लोग बोलेंगे सर चार सौ में भी और इस प्राइस पे भी क्या है, तो मैं आपको बोलूँगा सर वैल्यू है, वैल्यू है बस, याद रखिएगा। प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं, ये एक नंबर है, इससे कोई मतलब नहीं है, कंपनी से मतलब है सर। अच्छी कंपनी जब तक रहेगी तब तक हमें ध्यान देना है। आज से ठीक बीस साल पहले राकेश झुनझुनवाला ने टाइटन को खरीदा था, तो क्या आज नहीं खरीदते हैं? आज भी खरीदते हैं। क्यों? क्योंकि वैल्यूएशन है भाई, वैल्यू के दम पे खरीदते हैं। दो रुपये का स्टॉक अगर चार पाँच रुपये में मिले तो क्या वो महंगा नहीं होता? होता है, लेकिन वैल्यू भी बदल गया ना, तो महंगा नहीं हुआ, सेम हो गया तब तो भी। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ चीज़ अच्छी है, कल के डेट में फिर भाग जाएगा तो फिर मत बोलिएगा पहले नहीं बताया करके। मेरा मानना है कि केवल अच्छी चीज़ों को अपने पास रखो, देखो अपने वॉच लिस्ट में कौन सा सही है नहीं है करके, और जब बाज़ार गिरे तो उसी में से अपने हिसाब से एक स्टडी करो, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करो और फिर उसके बारे में देखो कि अच्छा है तो खरीदो, नहीं तो फिर छोड़ दो। और अगर स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।